कि नमस्ते में उर्मिला गोजे सब में आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूं हमारी घर में आज कल बहुत सारे घटा हो जाते हैं क्योंकि आज कल पेपर बैक्स ही ज्यादा चल रहे हैं पॉलेफिन तो बेहन हो गई है तो इन पेपर बैक्स का हम क्या करें कैसे इनको पॉसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना शेयर करना चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राब कर देना सबसे पहले मैंने इस तरह का पेपर बैग लिया जो कि काफी लंबा चोड़ा होता है तो इसके हाइट को कम करने के लिए मैं इसके चारो कोनों को थोड़ा थोड़ा कट कर दूँगी और जो उपर का हिस्सा है उसको अंदर की तरफ पॉल्ड कर दूँगी अंदर की तरफ पॉल्ड करने के बाद है कुछ ऐसा लगेगा अब इसके फ्रंट पेसे में इसको दो दो इन चोड़ कर तीन तरफ से कट कर दूँगी और फिर इसके किनारों को अच्छा लुक देने के लिए मैं मास्किंग टेप कर इस्तमाल करूंगी कर दो कर दो कर दो कर दो तक कर दो जोगे बाद है उन्या अच्छा परहाँ प्रूंगी कर दो है इसे कि दोई पस्तमाल जो इसके हैंडल्स अंदर हो गए हैं उनको भी मैं कट कर दूंगी और जो हिस्सा अंदर की तरफ मैंने फोल्ड किया है उसको किसी भी टेप से सिक्यूर कर देंगे ताकि वह हिले नहीं और इसमें अब आप कार्डबोर्ट रखके अपने कपड़े रख सकते हैं एक सुन्दर सा और प्री का और्गनाइजर आपके लिए बन गया है तो वैसे मैंने तो इसमें अपने दूपटे रखे हैं बड़ी आसानी से हम इसमें से दूपटा अपना निकाल सकते हैं देख सकते हैं कि हमें पौन सा दूपटा चाहिए और इसली निकाल भी सकते हैं तो उमीद है आपको यह आइडिया जरूर पसंद आया होगा अगर पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक जरूर करना शेयर करना चैनल का सबस्क्राइब पर देना नए हो तो अब हमारा है सैकेंड आइडिया तो यहां पर मैं इस पेपर बेग को खोल लोगी आप देख सकत है यह काफी सारा समान इसमें आता है कई किलो समान आ जाता है तो अच्छा है यह टेपर इसको मैं पहले सही से कट कर लोंगी और इसमें से एक स्टेर पीस निकाल लोंगी कट करके अब इस स्क्वेर के बीच में से दो हिस्से करके मैं ट्राइंगल बना दूंगी दो जैसे जैसे मैं करते जाओं बस आपको वैसे जैसे करते जाना है और बहुत ही सुन्दव वर्ल डेकोर बनके त्यार होगा बच्छे इस तरीके से पंखा बनाया करते हैं हमने भी बनाया है जब यह पूरा हो जाएगा तो इसको उर बीच में से हम मोर देंगे तो यह देखे इस तरह से हमें इसको मोर देना यहां से बीच में से और यह एक पत्ती की शेप ले लेगा इसे आप चाहे आप डबल साइडे डेप से चिपका दो अपस में या फिर सेलो टेप से या जो भी टेप आपके पास है उससे आप इसको चिपका सकते है मुझा इसे मैंने डबल साइडी टेप से चिपका है और देखे कितना अच्छा लोग आया है फालतु की जो टेप है उसको हम कट कर देंगे पत्ति की ही शेप में और इसी तरह मैंने दूसरा पीस भी तेयार कर लिया और उसे मैंने दूसरी टेप से चिपकाया है अब मैं इन्हें गोलन कलर के स्प्रेप्रेंट से पेंट कर दूँगी और हाँ थार्ट यूज इनका ये भी है कि जैसे मैंने इहाँ पेपर बैक को ही नीचे लगा लिया है तो हमारे नीचे वाला सर्फेस गंदा नहीं होगा कभी भी आप वाइट वर्ष करें या किसी भी चीज़ को पेंट करें तो आप इस तरह से पेपर बैक नीचे लगा सकते हैं तो आपका जो पर्ष है वो गंदा नहीं होगा या जिस चीज पे भी आप कर रहे हैं तो जैसी मैं टेबल पे कर दें तो टेबल गंदी नहीं होगी तो यह हो गया तीसरा यूज और दूसरा तो यह चली ही रहे वाल्ड डेकॉर जब तक हमारी लीफ सूप ली है तब तक हम यहां पर एक स्टिक सी बना लेंगे पेपर बेक की ही बनाई है और उसको मैं यहां पर इनके बीच में लगा दूड़ी और इसको अच्छे से सूपने के बाद इनको भी हम पेंट कर लेंगे इनने बी मैंने पेंट कर लिया है देखे कितने क्यारे लग रहे हैं आप इन्हें कैसे भी यूज़ करें इस जैसे कि मैंने इहांपर गणपती जी के पास लगा दिया है तो अच्छे लग रहे हैं तो वीडियो को लाइक करना शेयर करना चैनल का सब्सक्राइब करना आप जाए तो इसे पे लगा सकते हैं मतलब यह तो आपका अपना तरीका आप किस तरीके से इनको लगाते हैं मैंने इनको अपने अलमीरा पर भी लगाया तो मैं आपको दिखा रहती हूं कि हमेरा पर यह कैसे लग रहे हैं पैटर्न तो आप अपनी क्रिएटिविटी के हिसाब से तेज कर सकते हैं कि किस पैटर्ण में आपको इनको लगाना है कितमे बनाने हैं अब आजाते हम चौते यूज़ पर तो आपको शायद पता होगा अगर आप मेरी वीडियो देखते हैं मैंने लास्ट वीडियो शेयर की अपने स्पून वगेरा भी रख सकते हैं या फिर आप अपने पैंसिल पैन वगेरा रख सकते हैं अगर आपने यह वीडियो नहीं देखियो तो देख लेना मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दोंगी अगे अगला आइडिया इसमें हमने पहले आइडिया की तरह जो पेपर रख सकते हैं चाहे तो आप इसमें कपड़े भी रख सकते हैं बस इसको ढेंगे रख लखे इसमें घुल मेटी आएगी नीए आपके कपड़े ये कोपी बुक्स उगेरा सेफ रहेंगी आप चाहें तो वेल्कुरो भी लगा सकते हैं हैंडल को चिप्ताने के लिए तो उससे अच्छे से बंध हो जाएगा ओपर का हिस्सा आप अपने वाड्रोब या अल्मीरा को साफ करके इस पेपर को बिचा कर अपना समान रख सकते हैं तो उससे आपके अल्मीरा या वाड्रोब साफ रहेगी अपना समान आप अच्छे से रख परते हैं इसके उपर थो उमीद है आइडिया आपको पसंद आया हएगा वैसे कॉमल हाई यह लोग lessons बेपर बीचाते ही आज्यक बैखने से अच्छा है कि हम इन्हें रदी में बेचे इसकी रिस्साइकलिंग हो यह हमारे लिए भी अच्छा है और एंवर्मेंट के लिए भी अच्छा है खाना बनाते समय भी हमेश्टर इस्तमाल कर सकते हैं चकले के नीचे बिछा कर इससे हमारा काउंटर टॉप जादा गंदा भी नहीं होगा और हमें जादा महनत करने पड़ेगी सफाई करने में और लास्ट में आप इसे लाउंडर बैक की तरह भी इस्तमाल कर सकते हैं इसे एक तरफ अगर रगतें के बात्रूम में और जो भी गंदे कपड़े हो इसमें डालते रहें लास्ट में मशीन में डाल दें भोलें तो उमीद है आज के सारे आइडियास आपको पसंद आये होंगे पसंद आये हैं तो वीडियो को लाइक कर देना शेयर करना चैनल को सब्स्टाइब करना मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए बाई